डालेंगे यह मसाला वसला ताकि इसमें घुल जाएगा तो इसको हम दो मिनट ये तीन मिनट अच्छे से पका लेते हैं तो देख सकते हैं यहां पर हम अभी प्याज पका रहे हैं और प्याज पक गी गया है हलका सुनहरा कलर हो चुका है देख सकते आप लोगी Ogarkan धू हो रहा है देख सकते हैं यह कंँ संदर पढक हो चुका है और अभी हम डालने वाले हैं यह मतन देख सकते हैं तो एसता है कैना हई ईक्त मुत है और भी तेल मेटन के बेख सकते हैं इस प्याज्व पगआ के देखे हैं अभी इसमें धाले में फुरसनानमागर कनेले जोगाम अब देने सकते हैं can ज़्द इसके हैं मिल Verm look जोजub ioup ऑफाल काट के देखे हैं में और यह बत्सक्राइब देंगे अमागरWow दानिया, जीविरा, गोल्की, अदरक, लशून, मिल्ची, और च्यागत, गरम मसाला, सब चीज मिलागे, इसमें पीस दी हैं, जेख सकते हैं, पहले ही पीस के रखे थे, और आभी हम दालने बारे हैं, यहां पे देख सकते हैं, इसमें डाल के अच्छी से, मिला रहे हैं, अभी अच्छी से मिला रहे हैं, हल्दी, यहां पे हल्दी ले चुके हैं, और अभी हम डाल लेते हैं, हल्दी, कितने अच्छा हो गया टेस्टी, और देखें भी टेस्टी लग रहा देख सकते हैं, अभी इसमें पानी देख हम सिजाएंगे, 10 मिनट पर, दोस्तों अभी इसको हम अच्छे से पका लेते हैं, तब उसके बाद पानी डालेंगे, यह मसाला असला तक इसमें घुल जाएग ग्रीथा, जैका लें इसमें सिजाए। क्वाईब और देख थारे की पानी जाल देंगे और थरा सा पानी जाल देंगे इसको अच्छे से ढखके 5-10 मिन तो अच्छा ही स्वादिष्ट लगेगा दोस्तों यहां पे हम तो भूच के दे दी हैं पकने के लिए और दोस्तों अभी यहां पे जब तक पकेगा हम जाते हैं चावल बनाने के तयारी करेंगे क्यूंकि चावल नहीं बनाएं सबसे पहले पकाये और जार पोच भी कर चुके हैं देख सकते हैं और आपनों को दिखा रहे हैं चावल लगा लिए और वहां पे लासुन्सण छिल के पीसे हैं जो वही जिलका दर हुआ है और अब धर देख सकते हैं अंगान में घंस उस मतलब खाड़ी लगाए थे वह सारा हई है जाने काता है काऊ बाहर में क्या करेगा दोस्तों दोस मिनट हो चुका है यूगार के देख लेते हैं किस तरह हुआ है तो देख सकते हैं दोस्तों कितना अच्छा हो गया है यह सब्जी जेख सकते हैं यह बनके हो गया ते यह अभी उतार के रख देंगे उधर तो दोस्तों देख सकते हैं वहां पर चावल भी चड़ाएंगे मतलब पानी चड़ा दिये हैं उसमें चावल धोके धाल देंगे अभी और इसको उठा के हम रूम में राकाते हैं क्योंकि यहां पर बिल्ली खा ताकि बिल्ली ने खाएगा यहां पर देख सकते दोस्तों यहां पर प्याज जया था जो उसको उठा दिये और यहां पर रोटी उटी रखा था बनाए थे जो धर ले हैं चार-पांज गो यह मतलब अंदर से शिजा नहीं है इसमें धर रखा हुआ है और यहां पर आभी य हटिया से हरा वहरा सब्जी आलती करेलया वूली टमाटर यह सारा चीज यह हटिया सभी लाएं देख सकते हैं और इदर कितना सारा समयन पसरा हुआ है मेरे घर में देख सकते हैं इसको एक दिन अच्छे से समठना है तोस्तों और तब अच्छा दिखिये गाई और बाबु आज तुमको दबाई खाना पड़ेगा आज दबाई खाएं अच्छा ना बोलो चाहा पीएगा काई काँ सी खतम देख से दोस्तों चाहा पीएगा और नहीं बोल रहें नहीं देंगे तो मारने के लिए तो उठता देख सकते हैं आप लोग वागया इसको इसलिए चाह पीने खोज रहा है बंगनार बच्चा चाह पीएगा एकटे हई है अभी तो दो कर दो दो या बीए का सलागा बीए सलेगे तो लाइक श्राइब और कमें कर की जूर पता ये अगा में देने की विए उल्या पाज्या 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 पाज्या